Jai mata di आप सभी लोगों को। हमारे YouTube channel Maa Adishakti meditation kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज का हमारा ये वीडियो, ये एपिसोड होने वाला है दिव्य दृष्टि से रिलेटेड। क्वेश्चन है कि कौन से मंत्र से आप दिव्य दृष्टि को, यानी कि थर्ड आई को, या फिर मैं कहूँ सिक्स्थ सेंस को हासिल कर सकते हो या अपने पास ले सकते हो इस पावर को। इस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं आज। कुछ बातें मैं आपको बताना चाहूँगा शुरू करने से पहले कि अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे नए हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अगर कुछ भी आपको कहना है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। एक कंपटीशन भी चल रहा है, जो भी सब्सक्राइब करके लाइक करके कमेंट सेक्शन में लिखने वाला है कुछ भी आपको वीडियो के बारे में जैसा भी लगे, एंड आप में से मैं सिलेक्ट करने वाला हूँ किसी एक को जो मेरे दिव्य दृष्टि के ग्रुप को ज्वाइन करेगा विदाउट एनी प्रोसीजर। तो शुरू करते हैं हम लोग इस पूरे वीडियो को। इस वीडियो में हम काफ़ी बातें करने वाले हैं और ये वीडियो हो सकता है थोड़ी सी लंबी हो क्योंकि मैं दिव्य दृष्टि के बारे में आपको काफ़ी कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ध्यान से आप हर चीज़ सुनिएगा और आपके आपके पास अगर कोई कॉपी है तो डेफिनेटली आप पेन या पेंसिल लेकर बैठ जाओ क्योंकि बहुत कुछ आपको नोट करने के लिए आज मैं बताने वाला हूँ। सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि कौन से मंत्र से आप शुरुआत कर सकते हो अपने दिव्य दृष्टि की। सबसे पहले हम इस बारे में बात करेंगे। देखो, मंत्र बहुत तरीके के होते हैं। वैदिक मंत्र में बहुत सारी कैटेगरीज हैं, देन शाबर मंत्र आते हैं, साबर मंत्र, and we have a huge number of mantras and सबके अपने अपने सेक्शंस हैं, सबके अपने अपनी चीज़ें हैं। What I prefer and what I think is the best, मेरे अकॉर्डिंग जो बेस्ट रहेगा आपके लिए, मैं आपको वो बताने वाला हूँ अभी। और आप नोट कीजिए ये बात, डेफिनेटली आपको उससे फ़र्क मिलेगा अगर आप वो करेंगे जो मैं आपको भी बताने वाला हूँ। आपको सिलेक्ट करना है एक मंत्र जिस मंत्र में बीज हो। बीज, मैं आपको कुछ एग्जांपल्स देने वाला हूँ कुछ मंत्र के बीज के बारे में। सपोज अगर आज मैं माता काली के मंत्र की बात करूँ, विच इज ओम क्रीम कालिका ये नमः ओम। क्रीम इसमें बीज मंत्र है। नवार्ण मंत्र अगर मैं लूँ ओम एम ह्रीम क्लीम चामुंडाय विच्चे ओम, इसमें एम ह्रीम क्लीम तीन बीज मंत्र मौजूद हैं इस मंत्र में, राइट। ऐसे ही बहुत सारे मंत्र हैं। ओम नमः शिवाय शिव भगवान का बीज मंत्र है, भैरव जी का भी मंत्र आता है, हर मंत्र आता है, माँ दुर्गा का भी बीज मंत्र है, बहुत सारे मंत्र आते हैं जिसमें बीज मंत्र हो। आप अपना ईष्ट सिलेक्ट कीजिए। ईष्ट मतलब जिनसे आप सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं, ऐसा गॉड जो आपको लगता है आपकी प्रेफरेंस पर टॉप पर है और आपको लगता है कि ये गॉड से आपका कनेक्शन काफ़ी अच्छा बनता है और आपकी और उनकी एनर्जीज मैच करती हैं और आपकी वाइब उनसे मैच करती है, उस गॉड या गॉडेस का आपको मंत्र चैंट करना शुरू करना है।
चैंटिंग आप कैसे करोगे? क्या आपको बैठ कर करना है, चलते फिरते करना है? इसके ऊपर मैं बताऊँ तो you need आसन सबसे पहले। आपको आसन की ज़रूरत है। आसन यानी कि एक रेड कलर का आपको आसन चाहिए, राइट, या येलो कलर का। रेड आप प्रेफर करोगे तो बहुत अच्छा रहेगा। मैं रियली कह रहा हूँ, अगर आप ये वीडियो पूरी देख लेते हो, आपको दृष्टि की पूरी गाइड मिल गई, तो फिर आपको कहीं और जाना नहीं पड़ेगा। ध्यान से इस वीडियो को सुनना प्रॉपर, मैं हर एक चीज़ आपको बताने वाला हूँ। आसन चाहिए आपको एक रेड कलर का। रेड आप प्रेफर करोगे तो बेस्ट रहेगा, अदरवाइज आप येलो ले सकते हो। Apart from these two colours मैं अवॉइड करूंगा। ब्लू एंड ब्लैक, ब्राउन बिल्कुल भी नहीं, no dark colours. Black, brown and blue avoid करना है, उसके अलावा आप ले सकते हैं। एंड आपको बैठ जाना है उस आसन पे। उस आसन पे प्रिंटेड है कुछ दूसरा कलर का, ब्लू एंड ब्लैक में कोई प्रॉब्लम नहीं है। Most of the colour red होना चाहिए, मेजोरिटी रेड होनी चाहिए। आप बैठेंगे उस आसन पर, माला लेंगे। माला आप अपने गॉड के रिलेटेड ले सकते हैं। भगवान शिव से रिलेटेड रुद्राक्ष यूज़ किया जाता है, कृष्ण भगवान से रिलेटेड तुलसी की माला यूज़ होती है, और भी बहुत सारी मालाज हैं। माँ दुर्गा के लिए आप रुद्राक्ष भी यूज़ कर सकते हैं, लाल चंदन की माला भी यूज़ कर सकते हैं। Same goes for Hanuman ji. तो उसके अकॉर्डिंग आपको सिलेक्ट करना है। एंड माला अगर नहीं है तो आप उसे जागृत कर लीजिए। जागृत कैसे करते हैं? ओवरनाइट उसको आप डिप करके रखिए गंगा जल में, एंड then सुबह उसे धूप वगैरह करके you can use it, right. तो आप यूज़ करेंगे उस एनर्जी से। एनर्जी मतलब माला जाप जाप करने से पहले you have to take a sankalp। आपको संकल्प लेना पड़ेगा। संकल्प कैसे लिया जाता है, वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है मेरे चैनल पे, आप बोलोगे तो मैं लिंक डाल दूंगा, आप देख लीजिएगा। एंड अदरवाइज आप सर्च कर सकते हो मेरे चैनल पे, आपको मिल जाएगा संकल्प कैसे ले, या ना आप लिखिए Maa Adishakti meditation centre, आपको मिल जाएगा। एंड आपको संकल्प लेना है कि आप दृष्टि के लिए क्या होता है, जब आप संकल्प लेते हैं तो वो सारी ऊर्जा जो आप बुलाने वाले हो वो आपकी दृष्टि खोलने में इस्तेमाल होगी। तो आपको संकल्प में यही बोलना है कि जो भी मैं मंत्र कर रहा हूँ इससे फल स्वरूप मुझे दृष्टि प्राप्त हो, मुझे थर्ड आई प्राप्त हो। उसके बाद ऑटोमेटिकली जो भी आप मंत्र चैंट करने वाले हो, जो भी एनर्जी को आप बुलाने वाले हो, वो सारी एनर्जी यूज होगी आपकी दृष्टि या फिर थर्ड आई खोलने में, राइट। ऐसा आपको करना पड़ेगा, ये पूरा प्रोसीजर रहेगा। एंड आप बैठ जाएंगे एंड चैंटिंग स्टार्ट करेंगे। अब कितना चैंट करना है, देखो कुछ लोग माला गिनते हैं, कुछ समय के अकॉर्डिंग करते हैं। मैं उन लोगों में से हूँ जो समय के अकॉर्डिंग बैठता है, एक घंटा, डेढ़ घंटा, फोर्टी मिनट्स, थर्टी मिनट्स। कुछ लोग मालाएं गिनते हैं। मैं प्रेफर करूंगा कि आप स्टार्टिंग में इतनी माला करें कि आपका एक घंटा लग जाए माला करने में। आप ब्रेक ले लेके बैठ सकते हो, ट्वेंटी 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 मिनट्स करके बैठ सकते हो, half an hour half an hour बैठ सकते हो, या फिर आप फिफ्टीन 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 करके चार बारी भी बैठ सकते हो, अकॉर्डिंग टू you, आप जैसा मर्जी करें। बहुत सारी चीज़ें मैं आपको समझाने वाला हूँ अभी आगे भी। थोड़ी सी वीडियो लंबी हो सकती है बट कोई बात नहीं, आपको नॉलेज पूरी मिलेगी। जब आप जाप करना शुरू करेंगे तो अगर आप एक बिगनर हैं तो धीरे धीरे आपकी बॉडी में जाप भरना शुरू होगा। तब तक आपको कोई एक्सपीरियंस नहीं होगा। ज़्यादा से ज़्यादा आप बीच में खो जाओगे जाप करते करते, इतना आपके साथ ज़रूर हो सकता है। धीरे धीरे करते करते जैसे जैसे जाप आपका बॉडी में भरेगा, इंटरनली भरेगा, अंदर भरेगा बॉडी के, वैसे ही वो ब्रह्मरंध्र से आपके सेवन्थ चक्रा से बाहर आएगा। जैसे ही वो जाप बाहर गिरेगा, गिरने के बाद सबसे पहले वो आपका ऑरा बनाएगा। लगभग twenty two thirty percent aura आपका बनेगा जैसे ही आपका जाप बाहर गिरेगा। धीरे धीरे करते करते जैसे ही आपका ऑरा हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद वो ऊर्जाएँ, ऑरा बनने के बाद वो ऊर्जाएँ यूज़ होंगी आपकी कुंडलिनी को उठाने में। जैसे आपका ऑरा बन जाएगा, आपके रोंगटे खड़े होने लग जाएँगे और धीरे धीरे एक्सपीरियंस आपके बढ़ जाएँगे, आपके रोंगटे खड़े होने शुरू हो जाएँगे, थोड़ी बहुत चीज़ें आपको महसूस होने लग जाएँगी। ऑरा बनने के बाद फिर आप ध्यान करना शुरू करें। जब आप ध्यान करना शुरू करेंगे तो धीरे धीरे आपकी कुंडलिनी उठेगी। ध्यान कैसे करते हैं वीडियो सेपरेटली बनाऊंगा, आराम से देखना। अभी फिलहाल के लिए आप लोग जाप पे कॉन्सेंट्रेट कीजिए। जो लोग एज अ बिगनर स्टार्ट कर रहे हैं या मे बी अभी ऑरा ढंग से नहीं बनाए, कुंडलिनी नहीं उठी है, वो लोगों को अभी जाप पे प्रेफरेंस रखें अपनी, क्योंकि खाली ध्यान करने से भी कुछ नहीं होगा। आपको एनर्जी चाहिए तभी तो आप उस एनर्जी को अपनी बॉडी में लगाओगे। आपके पास खाली गन है तो क्या करोगे? You need a bullet. आपको बुलेट चाहिए उस गन को चलाने के लिए और सामने वाले इंसान को मारने के लिए। तो बुलेट इकट्ठी करिए, गन तो ध्यान है, तो ध्यान में आप बैठ जाइए आराम से। ध्यान लगाते वक्त आपको केंद्रित करना है अपने थर्ड आई को। मैं आपके लिए अलग अलग मुद्राएं भी लेके आने वाला हूँ जो हर चक्रा से रिलेटेड होंगी एंड उससे आपकी चक्रास एकदम प्रॉपर तरीके से लिफ्ट होंगे एंड आपको बहुत सारी एनर्जी फील होने वाली है। एंड कुछ बातें मैं आपको बताऊं तो जो कुंडलिनी शक्ति होती है, जो कुंडलिनी पावर है, जो कुंडलिनी है, उनके एक्सपीरियंसेस मैं ऑलरेडी शेयर कर चुका हूँ, आप वो देख सकते हैं ताकि आपको पता लगे आपकी कुंडलिनी कहाँ तक जाती है। मैं ऑरा के एक्सपीरियंस भी डालने वाला हूँ, कैसे पता लगे कि आपका ऑरा अभी किस लेवल पर है, राइट, एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग। तो धीरे धीरे आपकी कुंडलिनी लिफ्ट होगी। कुंडली जब आपके आगे चक्कर पे पहुंच जाएगी उसके बाद आप त्राटक करना स्टार्ट करेंगे। कुछ लोगों के लिए त्राटक न्यू वर्ड है, कोई बात नहीं, मैं आपको सिखाऊंगा त्राटक क्या होता है। अभी फ़िलहाल के लिए हम लोग जाप और ध्यान पे कॉन्सेंट्रेट करेंगे। त्राटक के लिए भी मैं एक वीडियो लेकर आऊँगा आगे, धीरे धीरे ही समझेंगे। एक वीडियो में मैं सब कुछ बता दूंगा तो आपको लगेगा कि खिचड़ी बन चुकी है, कुछ भी नहीं समझ में आने वाला है, राइट। सारी वेजिटेबल्स मिक्स हो गई हैं, तो मिक्स वेज नहीं बनाएंगे हम लोग। हम लोग फिलहाल अभी कॉम्प्लिकेटेड नहीं करेंगे, सब कुछ ईजी ईजी आप लोगों के लिए रखेंगे। एंड डेफिनेटली आप वीडियो दोबारा देख सकते हो, कुछ भी अगर आपको लगे आप भूल चुके हो या फिर आपको याद करना हो सब कुछ कि क्या प्रोसीजर है, क्या पूरा फॉलो करना है, राइट। दूसरी बात, प्लीज़ जो भी आप माला से चैंटिंग कर रहे हो, मैं नहीं बोलूँगा कि आप उस माला को गले में पहने, हाथ में पहने, कहीं पर भी पहने। उस मालाओं में ऊर्जाएं हैं, एनर्जी है उस गॉड की, so you have to keep it aside. आप आराम से उसको अपने भगवान के पास रख सकते हो, उनको भी नहीं पहनाना है, उनके पास रखिए, मंदिर में रखिए, साफ करके आराम से प्रॉपर तरीके से। एंड प्लीज़ बिना नहाए धोए माला नहीं उठानी, you have to take a bath. पहले आप नहाइए, उसके बाद ही आप माला उठा सकते हैं।
आप मानसिक जाप पूरा दिन कर सकते हो, माला बिना उठाए। बट माला उठानी है तो आपको नहाना ज़रूरी है, ठीक है? माला क्योंकि एक पॉजिटिव चीज़ है, आप उसको बिना नहाए गंदे हाथों से नहीं छुएँगे। एक और बात, आपको अपने इन्वायरमेंट पॉजिटिव रखना है, नेगेटिव थॉट बिल्कुल भी नहीं आने चाहिए आपके माइंड में। ब्रह्मचर्य का पालन कीजिए जब तक आप साधना के पीरियड में है या फिर आप प्रैक्टिस कर रहे हो थर्ड आई खोलने की। Some time you can do whatever you want, but most of the time you have to control and ब्रह्मचर्य का पालन जरूरी है, स्पेशली अनमैरिड के लिए। प्लीज़ मेक श्योर आप ब्रह्मचर्य का पालन करें। नॉट बिकॉज ये अच्छी बात नहीं है, बिकॉज हम लोगों को वो पावर रखनी है अपनी बॉडी में कुंडलिनी को उठाने के लिए, ऑरा बनाने के लिए। अदरवाइज ऑरा नहीं बनेगा बार बार ही ब्रह्मचर्य तोड़ने की वजह से। एंड कुछ और बातें मुझे करनी है। आसन कहाँ पे रखना है, क्या बेड पे रख सकते हैं, सोफा पे रख सकते हैं, काउच पे रख सकते हैं, या फ्लोर पर ही रखना है, चेयर पे रख सकते हैं। अगर आपके लेग्स में प्रॉब्लम है, you can definitely put your asana on chair and sit on that, right. आप बैठ सकते हो चेयर पर डेफिनेटली 100% अगर आपके पैरों में प्रॉब्लम है। बेड पे आप रखेंगे अगर वो बेड गृहस्थ नहीं है, फैमिली बेड नहीं है। अगर वो फैमिली बेड है, गृहस्थ बेड है, कपल्स बेड है, तो आप उस बेड पे आसन रख के जाप बिल्कुल भी नहीं करेंगे, बिल्कुल भी नहीं। काउच सोफा पे रख सकते हैं, बेड पे नहीं। अगर वो बच्चों का बेड है, फैमिली बेड नहीं है, एक कहीं तो गृहस्थ बेड नहीं है, तो आप बेड पे भी कर सकते हो। अदरवाइज बेड पे जाप नहीं करते हैं बिल्कुल भी, ठीक है। फ्लोर बेस्ट रहता है। विदाउट आसन जाप नहीं करना है, अदरवाइज ग्रेविटी, गुरुत्वाकर्षण जिसको हिंदी में बोलते हैं, वो आपके एनर्जी को खींच लेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा एंड आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। सो सारी मेहनत वेस्ट हो जाएगी। तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना है। साथ ही में काफ़ी लोगों के बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं, I am very sorry, थोड़ा सा बिजी होने के कारण मैं रिप्लाई नहीं दे रहा था, बट अब मैं दोबारा से ट्रैक पे आ चुका हूँ। काफ़ी लोगों को मैंने रिप्लाई दिया है, सब कुछ बताया है। ये सारी बातें आप मुझसे जुड़ के भी कर सकते हो, दृष्टि की प्लानिंग एंड ऑल, बट धीरे धीरे मैं सबके लिए सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा हूँ बिकॉज हर कोई नए ग्रुप में जुड़ पा रहा है। कोई बात नहीं, डेफिनेटली मैं पूरी पूरी कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों को सारी चीज़ें बताने के लिए। हम लोग अब धीरे धीरे बढ़ते जा रहे हैं, आप सभी लोगों की सपोर्ट से ये पॉसिबल हुआ है क्योंकि आप लोग मेरी बहुत ज़्यादा हेल्प कर रहे हो। Thank you so much for that. And मैं यही प्रार्थना करूंगा आप सबके लिए कि आप सब लोग भी आध्यात्मिक में आगे जाएं, बिकॉज ये कलयुग है, हम लोगों को प्रमोट करना है इन चीज़ों को। एंड डेफिनेटली एक एजुकेटेड बंदा भी और ये सब कर सकता है। आप लोग ऐसा बिल्कुल भी मत सोचिए कि लोग हमें गलत बोलते हैं, है ना। हम लोगों को डिग्निटी के साथ हर चीज़ को कैरी करना चाहिए। आई होप मेरे थॉट्स आपके थॉट्स से भी मैच करते हैं। डेफिनेटली आप लोगों का मेनली पॉजिटिव फीडबैक ही है मेरे लिए, तो डेफिनेटली मैं और अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए लेकर आऊँगा। अभी के लिए फिलहाल इतनी ही बातें करेंगे। Jai mata di आप सभी लोगों को, and thank you so much for watching this video. Please like कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, एंड कमेंट सेक्शन में जरूर बताना आपको ये मेरी इन्फॉर्मेशन कैसी लगी और वीडियो कैसी लगी। Jai mata di, हर हर महादेव।